हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय दर्शन के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि दर्शन होता क्या है। पिछली वीडियो में मैंने दर्शन के बारे में विस्तार पूर्वक प्रकाश डाला है। अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर देख सकते हैं। फिर भी थोड़ा-थोड़ा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं दर्शन का। मनुष्य एक चिंतनशील प्राणी है। सोचना मनुष्य का विशिष्ट गुण है। इसी गुण के फलस्वरूप वह पशुओं से भिन्न समझा जाता है। अरस्तु ने मनुष्य को विवेकशील प्राणी कहकर उसके स्वरूप को प्रकाशित किया है। मनुष्य क्या है? एक चिंतनशील प्राणी है। पशु क्या करते हैं? केवल खाते हैं, सोते हैं, परंतु मनुष्य क्या है? हर संदर्भ में विचार, मनन, चिंतन करता है, जिसे, जिस कारण उसे पशुओं से भिन्न समझा जाता है। अरस्तु ने मनुष्य को विवेकशील प्राणी कहकर उसके स्वरूप को प्रकाशित किया है। बुद्धि मनुष्य का वह गुण है जो उसे पशुओं से भिन्न करता है। बुद्धि क्या है? मनुष्य में बुद्धि पाई जाती है। अतः मनुष्य बुद्धि की सहायता से तर्कपूर्ण और युक्तिपूर्ण जो ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करता है उसे ही दर्शन कहते हैं। अतः जब हम सत्य तथा मूल तत्व का साक्षात्कार करते हैं तो उसे दर्शन या सम्यक दर्शन कहते हैं। मनुष्य जो अपने युक्ति और तर्कपूर्ण संदर्भ में जो भी ज्ञान प्राप्त करने के प्रयास करता है उसे ही दर्शन या सम्यक दर्शन कहते हैं। इस संदर्भ में मनु का कथन है कि सम्यक दर्शन प्राप्त होने पर कर्म मनुष्य को बंधन में नहीं डालते। जिस व्यक्ति को यह सम्यक दृष्टि नहीं है वो ही संसार के जाल में फंस जाता है। उनके अनुसार जो जिसे भी ये सम्यक दृष्टि प्राप्त नहीं है वही संसार के जाल में फंस जाता है। अब बात करते हैं, ये तो बात की हमने दर्शन के बारे में। आज का हमारा मेन टॉपिक क्या है? भारतीय दर्शन। तो आ जाते हैं भारतीय दर्शन पर। भारत में फिलॉसफी को दर्शन कहा जाता है। दर्शन शब्द दृश्य धातु से बना है जिसका अर्थ देखना है। भारत भूमि से संबंधित तथ्यों की खोज करना भारतीय दर्शन है। भारतीय दर्शन क्या है? भारत भूमि से संबंधित, भारत भूमि से संबंधित तथ्यों की खोज करना ही भारतीय दर्शन है। भारत में दर्शन उस विद्या को कहा जाता है जिसके द्वारा तत्व का साक्षात्कार हो सके। भारत में दर्शन को मतलब जिसे हम देख सके, भारत में कहा जाता है कि जिसे हम देख सके वही दर्शन है अथवा जिसका हम साक्षात्कार कर सकें। भारत का दार्शनिक केवल तत्व की बौद्धिक व्याख्या से ही संतुष्ट नहीं होता, बल्कि वह तत्व की अनुभूति प्राप्त करना चाहता है। भारत का दार्शनिक क्या है? केवल तत्व की बौद्धिक व्याख्या से नहीं संतुष्ट होता, बल्कि तत्व की अनुभूति करना चाहता है।
भारतीय दर्शन में अनुभूतियाँ दो प्रकार की मानी जाती है, पहला इंद्रिय, दूसरा अनिंद्रिय। इन दोनों अनुभूतियों में अनिंद्रिय अनुभूति, जिसे आध्यात्मिक अनुभूति कहा जाता है, महत्वपूर्ण है। भारतीय विचारकों के मतानुसार तत्व का साक्षात्कार आध्यात्मिक अनुभूति से ही संभव है। भारतीय विचारक क्या कहते हैं कि तत्व का जो साक्षात्कार होता है उस अनुभूति केवल आध्यात्मिक अनुभूति के द्वारा ही संभव हो सकती है। चूँकि भारतीय दर्शन तत्व के साक्षात्कार में आस्था रखता है, इसलिए इसे दर्शन, तत्व का दर्शन कहा जाता है। भारतीय दर्शन की मुख्य विशेषता व्यवहारिकता है। भारत में जीवन की समस्याओं को हल करने के लिए दर्शन का सृजन हुआ। भारत में दर्शन की मुख्य समस्याएं हैं जिनका हल करने के लिए ही दर्शन का सृजन हुआ है। भारतीय दर्शन के संबंध में विभिन्न विचारकों के विचार भिन्न हैं। कुछ विचारक भारतीय दर्शन को हिंदुओं का दर्शन मानते हैं, जो सर्वथा अनुचित है। भारतीय दर्शन सर्वदर्शन के रूप में अत्यधिक स्वीकारा गया है। कुछ विचारक भारतीय दर्शन केवल हिंदू दर्शन के रूप में मानते हैं, जबकि ये गलत है। भारतीय दर्शन को सर्वदर्शन के रूप में अत्यधिक स्वीकारा गया है, क्योंकि भारतीय दर्शन में जहाँ एक ओर हम वैदिक, वेदांत या उपनिषद दर्शन आदि को सम्मिलित तथा बौद्धिक दर्शन को भी सम्मिलित करते हैं, इस आधार पर विधानगण भारतीय दर्शन को व्यापक रूप में स्वीकार करते हैं। भौतिक दर्शन के अंतर्गत चार्वाक दर्शन, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन आदि सम्मिलित किया जाता है, इसलिए दर्शन को व्यापक अर्थ में स्वीकार किया जाता है। भारतीय दर्शन का वर्गीकरण अथवा शाखाएं। भारतीय दर्शन की दो शाखाएं, आस्तिक तथा नास्तिक। आस्तिक में सांख्य दर्शन, न्याय दर्शन, योग दर्शन, वेदांत दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा दर्शन। ना, नास्तिक दर्शन में भौतिकवादी, आत्मवादी। भौतिकवादी में चार्वाक दर्शन, आत्मवादी में जैन दर्शन तथा बौद्ध दर्शन आते हैं। भारतीय दर्शन की दो प्रमुख शाखाएं हैं, आस्तिक दर्शन, नास्तिक दर्शन। भारतीय विचारधारा में आस्तिक उसे कहा जाता है जो वेद की प्रामाणिकता में विश्वास करता है और नास्तिक उसे कहा जाता है जो वेद की प्रामाणिकता में विश्वास नहीं करता है, जो वेद की प्रामाणिकता में विश्वास नहीं करता है और जो वेद को प्रमाण नहीं मानता। आस्तिक वे होते हैं जो ईश्वरीय सत्ता में विश्वास करते हैं, नास्तिक वे होते हैं जो सब कुछ पदार्थ जनित मानते हैं। इस प्रकार आस्तिक का अर्थ है वेद का अनुयायी और नास्तिक का अर्थ है वेद का विरोधी। तो आस्तिक होते हैं वो वेद में विश्वास रखते हैं, जबकि नास्तिक वेद के विरोधी होते हैं, इसलिए उन्हें वेद का विरोधी कहा जाता है। इस दृष्टिकोण से भारतीय दर्शन में छह दर्शनों को आस्तिक कहा जाता है तथा आस्तिक दर्शन को षट दर्शन भी कहा जाता है। न्याय, वैशेषिक दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, मीमांसा और वेदांत, ये दर्शन किसी न किसी रूप में वेद पर आधारित हैं।
नास्तिक दर्शन के अंतर्गत चार्वाक, जैन और बौद्ध को रखा जाता है। इस प्रकार नास्तिक दर्शन तीन है। इन्हें नास्तिक कहलाने का मूल कारण यह है कि ये वेद की निंदा करते हैं। कहा भी गया है कि नास्तिको वेद निंदक। भारतीय दर्शन की रूपरेखा यह प्रमाणित करती है कि यहाँ नास्तिक और आस्तिक शब्द का प्रयोग एक विशेष अर्थ में हुआ है। वेद ही वह कसौटी है जिसके आधार पर भारतीय दर्शन के संप्रदायों का विभाजन हुआ है। मतलब वेद के आधार पर ही भारतीय दर्शन के संप्रदायों का विभाजन हुआ है। भारतीय दर्शन की विशेषताएं। भारतीय दर्शन सर्वदर्शन के रूप में कार्य करता है। भारतीय दर्शन की उत्पत्ति आत्मिक अशांति, निराशा से होती है। भारतीय दर्शन सुखवादी या निराशावादी दर्शन कदापि नहीं है। भारतीय दर्शन दुख, निराशा और जीवन के बारे में आध्यात्मिक चिंता का विषय है। भारतीय दर्शन दुख, निराशा, असंतोष, अनास्था, उदासीनता आदि से छुटकारा प्राप्त करने की इच्छा या चेष्टा है। भारतीय दर्शन में दुख तथा निराशा की उत्पत्ति पर विचार किया गया है तथा उसका अंत एक मंगलमय आशा के रूप में किया गया है। भारतीय दर्शन के अनुसार दार्शनिक चिंतन का उद्देश्य बौद्धिक जिज्ञासा की तृप्ति मात्र नहीं है, बल्कि बेहतर जीवन की खोज है। भारतीय दर्शन के अनुसार दर्शन का अर्थ केवल ज्ञान के प्रति प्रेम या अनुराग जानना मात्र ही नहीं है, बल्कि ज्ञान या सत्य की अनुभूति है। यहाँ ज्ञान और सत्य जानने की वस्तु नहीं है, वह तो अनुभूति का विषय है। भारतीय दर्शन में जीवन को समग्र दृष्टि से देखने की प्रवृत्ति रही है, इसलिए शिक्षा दर्शन, राजनीतिक दर्शन आदि का अलग से विचलन नहीं मिलता है। यहाँ शिक्षा दर्शन एक ही, ही यहाँ शिक्षा दर्शन का ही एक क्रियात्मक पक्ष है, जिसके द्वारा जीवन के आदर्शों एवं मूल्यों को प्राप्त किया जाता है। अब बात करते हैं भारतीय दर्शन के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य के बारे में। भारतीय दर्शन के इतिहास के संबंध में स्पष्ट विचार प्राप्त नहीं है। यह कब प्रारंभ हुआ, कहाँ विकसित आदि प्रश्नों के उत्तर प्राप्त नहीं हो पाए हैं। वैदिक साहित्य से लेकर आज तक समस्त दार्शनिक कृतियों की क्रमबद्ध आलोचना ही भारतीय दर्शन का इतिहास है। इस साहित्य का प्रथम चरण इतना अंध इतना अंधकारमय है कि इसके बीच तारागणों के प्रकाश के समान केवल वैदिक मंत्रों को छोड़कर अन्य किसी के साधन से आलोक की प्राप्ति नहीं होती है। अर्थात भारतीय दर्शन का इतिहास अत्यधिक प्राचीन है, परंतु ये कब विकसित हुआ, कहाँ विकसित हुआ, इसके बारे में स्पष्ट साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। केवल वैदिक मंत्रों को छोड़कर अन्य किसी साधन से आलोक की प्राप्ति नहीं होती है। संक्षेप में भारतीय दर्शन के इतिहास को निम्नलिखित चार भागों में बांटा जा सकता है: वैदिक काल, महाकाव्य काल, सूत्र काल, भाष्य काल।
वैदिक काल, इस काल में चारों वेदों, वैदिक मंत्रों, ब्राह्मणों, संहिताओं, वेदांत तथा उपनिषदों की रचना हुई है। महाकाव्य काल, इस काल में रामायण तथा महाभारत आदि महाकाव्य की रचना हुई है। भारतीय दर्शन का मुख्य स्रोत श्रीमद् भगवद गीता की रचना इसी काल में हुई है। इसके अलावा जैन तथा बौद्ध धर्म, दर्शन तथा ग्रंथों की रचना भी इसी काल में हुई है। सूत्रकाल, इस काल में वेद तथा वेदांत पर आधारित एवं उनकी व्याख्या करने वाले सूत्रों की रचना हुई है। ये सूत्र संख्या में छह हैं: सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा तथा वेदांत आदि। भाष्यकाल, इस काल में महर्षियों तथा संतों ने सूत्रों के आधार पर भाष्यों की रचना की। इसी काल में इन भाष्यों पर आधारित वर्तिका तथा टीका की रचना हुई। भाष्य काल में भारतीय दर्शन का स्वरूप पूरी तरह से निखर आया तथा अनेक दार्शनिक संप्रदायों की स्थापना हुई, परंतु अभी तक साहित्य तथा दर्शन अत्यंत ही जटिल रूप में थे, जो कि ऋषियों, मुनियों तथा विद्वानों द्वारा ही समझे जा सकते हैं। साधारण जनता अभी इनकी पहुंच से बहुत दूर थी। ये था आज का हमारा टॉपिक भारतीय दर्शन। आशा करती हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो अच्छी लगे और आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे जैन दर्शन के बारे में।